हेलो स्टूडेंट्स, मैं KushalSharma, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल KushalClasses। तो आज हम 10th क्लास के थर्ड चैप्टर जो कि है pair of linear equations in two variable, उसका Introduction करने वाले हैं। सेकंड चैप्टर की 2.2 एक्सरसाइज तक ही हमें करना है। अगर आपको ये लगा भी थर्ड एक्सरसाइज नहीं बनाई है तो वो फ़िलहाल के लिए रोकी गई है, क्योंकि CBSE ने थर्ड एक्सरसाइज को सिलेबस से एक्सक्लूड कर दिया है। ठीक है, तो अभी के लिए उस पर ब्रेक लगा दिया गया है। हम आगे की जो चैप्टर्स हैं, जो फ़िलहाल सिलेबस है, उस सिलेबस को कंप्लीट कर लेते हैं। आगे जब ऐसा लगता है कि सिलेबस कंप्लीट हो चुका है तो कुछ Introduction के लिए उस एक्सरसाइज को करवा दिया जाएगा। ओके, सो थर्ड चैप्टर में बेसिकली हम linear equation in two variable, जो कि हम नाइन्थ क्लास के फोर्थ चैप्टर में ऑलरेडी सीख चुके हैं, लेकिन अब उसके पेयर पे काम करना है कि दो अगर लीनियर इक्वेशंस आ जाती हैं इन टू वेरिएबल में स्पेशली, तो उनको ग्राफिकली या अलजेब्रिकली कैसे सॉल्व किया जाए, तो उस चीज़ को हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए Introduction स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए देखिए Introduction स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चैप्टर के नेम को समझते हैं। देखिए यहाँ पर एक लीनियर इक्वेशन की बात हो रही है, है ना, लीनियर इक्वेशन। सो सबसे पहले ये बताइए कि भाई लीनियर इक्वेशन की पहचान कैसे करें, क्या होती है भाई लीनियर इक्वेशन? यस, कि अगर हमारे पास जैसे कोई एग्जांपल साथ साथ लेकर चलते हैं कि कोई एक एक्सप्रेशन है समथिंग लाइक that, ठीक है, तो इसमें हम क्या नोटिस कर रहे हैं कि भाई वेरिएबल एक ही है और उस वेरिएबल की एक्चुअली पावर भी कितनी है, वन ही है। जब भी कोई पावर नहीं होती दैट मीन्स कि वहाँ पावर कितनी है, वन है। तो वो जो वेरिएबल की जो वन पावर होती है वो अगर उस कंप्लीट एक्सप्रेशन में वेरिएबल की हाईएस्ट पावर है, ठीक है, तो उस पूरी एक्सप्रेशन को क्या बोला जाता है, एक लीनियर बोला जाता है। लीनियर, फिलहाल ये क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल, ठीक है। अब मान लीजिए इसी के मैंने साथ में क्या लगा दिया, इज इक्वल टू ज़ीरो लगा दिया, तो अब ये क्या बन गई, ये बन गई अब लीनियर इक्वेशन। ठीक है, दोनों में फ़र्क समझ में आया? लीनियर पॉलिनोमियल और लीनियर इक्वेशन में क्या फ़र्क है? बस वो इक्वलिटी का फ़र्क है, ठीक है, इक्वल टू ज़ीरो का। लेकिन अब बात किस चीज़ की हो रही है? Linear equation in two variables. भाई एक वेरिएबल से काम नहीं चलेगा, हमें दो वेरिएबल चाहिए। तो वही ऐसी सी एक्सप्रेशन बना लेते हैं, लाइक टू एक्स प्लस थ्री। अगर मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर ले लेता हूँ तो क्या ये दो वेरिएबल में बोला जाएगा? यस, एक्चुअली नॉट, है ना। ये दो वेरिएबल में नहीं, ये सिंगल वेरिएबल में ही बोला जाएगा। दैट मीन्स कि हमें एक्स के अलावा कुछ यहाँ पर कंसिडर करना पड़ेगा। ओके, सो एक कांस्टेंट भी ले लेते हैं, ऐसे रैंडमली कोई भी एक एग्जांपल के तौर पर समझ रहे हैं इसको, है ना। तो ये क्या बन गया, दोनों ही वेरिएबल्स की पावर देखिए कितनी है, वन है। दैट मीन्स कि ये कैसा है, लीनियर है, ठीक है, और कैसा है, इन टू वेरिएबल है। तो ये अभी भी क्या है, लीनियर पॉलिनोमियल ही है। ओके, लेकिन फिर से वही बात भाई, इसके is equal to में क्या लगा दे, ज़ीरो। तो ये क्या बन गई, एक लीनियर इक्वेशन। लेकिन अब उनके साथ इसको एक्स्ट्रा क्या बोला जा सकता है, linear polynomial in two variable, है ना। और ये क्या बन गया, linear equation in two variable. लेकिन अब क्वेश्चन के जो स्टेटमेंट, सॉरी क्वेश्चन बोल रहा हूँ, चैप्टर के नेम को दोबारा पढ़ते हैं अभी। अब स्टार्टिंग करते तो उसमें क्या है, पेयर, है ना। पेयर का मतलब दो, दो का जोड़ा। दैट मीन्स कि ऐसी linear equation in two variable हमें दो चाहिए। तो एक और बना लेते हैं, मान लीजिए five x minus seven y, ठीक है, plus ten is equal to zero. तो देखो हमारे पास क्या है, दो लीनियर इक्वेशंस हैं और वो भी दो वेरिएबल में है, है ना। तो ये है इस चैप्टर के स्टार्टिंग कि हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए भाई ये pair of linear equation in two variable का मतलब क्या है, ठीक है। अब हमें इनको ऑपरेट करना है। ऑपरेट कहने का मतलब कि भाई हमें x और y की ऐसी वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है जो इन दोनों लीनियर इक्वेशंस को क्या करे, सेटिस्फाई करे, ठीक है। हमें x और y की वैल्यूज़ फाइंड आउट करनी है, ठीक है, values of x and y। तो उसको इस चैप्टर में क्या बोला जाता है, इनको इनको बोला जाता है सॉल्यूशंस। और सॉल्यूशंस किसके, solutions of pair of linear equation in two variables. ठीक है, यानी कि जब भी हमें solution of pair of linear equation in two variable find out करने के लिए बोला जाएगा, that means कि हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है x और y की वैल्यूज़। अब बात आएगी भाई वैल्यूज़ कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ हम नोटिस करेंगे कि अब solution of pair of linear equation in two variables को फाइंड आउट करने के हमारे पास दो अलग-अलग तरीके होते हैं। ठीक है, एक तो है ग्राफिकल मेथड जो कि हमारी फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज पर बेस्ड है, एंड then algebraic method. ठीक है, ग्राफिकल मेथड अपने आप में सेपरेट है, अलग कंप्लीट, और अलजेब्रिक मेथड के और पास सब पार्ट्स हो जाते हैं। जैसे एक आता है हमारे पास सब्सटीट्यूशन मेथड, एक आता है एलिमिनेशन मेथड और एक आता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ठीक है, जबकि ये वाला मेथड जो है वो फ़िलहाल CBSE की तरफ से एक्सक्लूडेड कर दिया गया है। That means कि हम सिर्फ ये तीन मेथड जो है वो पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट और सेकंड एक्सरसाइज में ग्राफिकल मेथड रहेगा, थर्ड एंड फोर्थ एक्सरसाइज में सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन मेथड रहेंगे, फिफ्थ एक्सरसाइज में I think हमारे पास ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है, NCERT के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं। ठीक है, आ, लेकिन ये मत समझना कि हमें वो फिफ्थ एक्सरसाइज कम्प्लीटली नहीं करनी है। उन फिफ्थ एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस होंगे उन क्वेश्चंस को हम अपने ओल्ड मेथड के थ्रू आउट सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, और फिर फाइनली हमारे पास एप्लीकेशन आएगी लास्ट एक्सरसाइज, या ऐसी इक्वेशन जिनको हमें सबसे पहले लीनियर इक्वेशंस में कन्वर्ट करना होता है। तो चलिए पहले हम फर्स्ट एक्सरसाइज की तरफ आगे बढ़ते हैं।
अब फर्स्ट एक्सरसाइज में बात आएगी ग्राफिकल, ग्राफिकल सॉल्यूशन हमें मत, मतलब ग्राफिकल मेथड अप्लाई करने के लिए हमें ग्राफ बनाना आना चाहिए। तो ऐसा करते हैं, इन्हीं दोनों को हम यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, जो एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चल रहे थे two three four five minus seven and ten, इन्हीं को एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चलते हैं। Two x plus three y plus four is equal to zero and five x minus seven y plus ten is equal to zero. अब देखिए, हम ग्राफिकल मेथड यूज़ करने वाले हैं और ग्राफिकल मेथड को यूज़ करते वक्त हमें इन दोनों ही इक्वेशंस का ग्राफ प्लॉट करना है, जिसके लिए हम नाइन्थ क्लास या एट्थ क्लास की हेल्प लेने वाले हैं। एक्चुअली देखा जाए नाइन्थ क्लास में हम फोर्थ चैप्टर पढ़ के आए थे, linear equation in two variable, है ना, और वहाँ हमने उनका ग्राफ प्लॉट करना सीखा था। तो यूँ समझिए बिल्कुल एग्जैक्टली वही वर्क है, पर कोई बात नहीं, मैं इसको बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करवाता हूँ ताकि अगर आपको ध्यान नहीं है तो भी आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो देखिए कैसे करना है। सबसे पहले काम, हमें कोई x या y की ऐसी वैल्यूज़ कंसीडर करने की कोशिश करो। मान लीजिए, जैसे एक एग्जांपल को ज़रूर देता हूँ, अभी बोलने से शायद से आपको ना समझ में आए। मान लीजिए मैं यहाँ पर y की वैल्यू ज़ीरो लेके चल रहा हूँ, सबसे आसान बेटर रहता है ये, है ना। तो उसको ज़ीरो को मैंने क्या किया, ऊपर वाली इक्वेशन में सब्सटीट्यूट किया। अब सब्सटीट्यूट करके मुझे यहाँ से कौन सा वेरिएबल बच गया, एक्स वेरिएबल बच गया। तो वहाँ एक्स वेरिएबल की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो देखिए सब्सटीट्यूशन हम कर रहे हैं, तो टू उधर जाके डिवाइड किया, फोर या उधर जाकर माइनस का भी हो गया था, है ना। तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है। ओके, अब एक चीज़ नोटिस करना, मैं फ़िलहाल यहाँ अगर मैं वन रख देता हूँ, ठीक है, आप पॉजिटिव में भी रख सकते हो, नेगेटिव में भी रख सकते हैं, इवन पॉइंटों में कुछ भी रख सकते हैं। मेनली आपको ऐसी वैल्यू इनमें सब्सटीट्यूट या ऐसा रिजल्ट आपको यहाँ से निकालना होता है जो आपको ये लगे कि हाँ भाई मैं उसको ग्राफ पर बड़े आराम से प्लॉट कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, है ना। तो जैसे अगर हम वन लेकर चल रहे हैं तो y को ही लेकर चल, वो ज़रूरी नहीं है मैं y से स्टार्ट कर रहा हूँ तो आप भी y से ही स्टार्ट करें, आप x की वैल्यू भी रख सकते हैं इसमें, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर x की वैल्यू रख देता हूँ यहाँ पर इस बार।
x की कोई ऐसी वैल्यू रखने की कोशिश करें कि भाई y की कंप्लीट नंबरिंग में कोई रिजल्ट आ जाए। चलिए मैं वन रख रहा हूँ, ठीक है, वन से आई थिंक काम चल रहा है। So two time of one plus three y, क्योंकि इस बार y की वैल्यू नहीं रखी तो y एज इट इज़ रह गया। ये क्या बन गया हमारे पास टू, तो इसको फटाफट सॉर्ट आउट कर लेते हैं। ये दोनों क्या हो जाएंगे फोर और टू सिक्स, और सिक्स उधर जाकर क्या हो जाएगा माइनस सिक्स, इधर बच गया थ्री वाई। सो वाई की वैल्यू क्या आ गई भाई माइनस टू आ गई, ठीक है। तो अब ऐसा करते हैं कि इसके नीचे यहाँ पर एक छोटी सी टेबल बना लेते हैं और उस टेबल में हम अपने इन रिजल्ट्स को नोट आउट कर लेंगे, ठीक है। ऊपर x के वैल्यूज़ रख लेते हैं, नीचे y के वैल्यूज़। तो देखिए इस वाले हिस्से को ऑब्जर्व करें तो यहाँ x कितना है माइनस टू और y कितना है ज़ीरो, तो माइनस टू एंड ज़ीरो, ठीक है। नीचे वाले में x की वैल्यू माइनस वन है और y की वैल्यू, सॉरी माइनस वन बोल गया मैं, x की वैल्यू वन है और y की वैल्यू माइनस टू है। तो हमने एक टेबल तैयार कर ली इनके सॉल्यूशंस की, इनके थ्रू हम फिर बाद में ग्राफ प्लॉट करेंगे, ठीक है। फिर ग्राफ की मैं एक सिचुएशन बताऊंगा कि जब भी हम दो लाइंस को ग्राफ पर प्लॉट करते हैं तो तीन अलग-अलग तरह की सिचुएशंस बनती हैं, वो मैंने जान करके पहले नहीं बताई। एक बार ग्राफ की थोड़ी सिचुएशन तैयार हो जाए उसके बाद मैं बताऊंगा, ठीक है। अब इसी तरह से सेम हम यहाँ पर दूसरे की वैल्यूज़ निकाल लें, कोई ऐसी वैल्यू कंसिडर करने की सोचो। अब देखो यहाँ पे एक और तरीका बताता हूँ, आप चाहो तो डायरेक्टली इस तरह से स्टार्टिंग कर सकते हो, नो मैटर, ठीक है। या आप ये कर सकते हैं कि आ, यहाँ से, दैट मीन्स कि इक्वेशन से आप किसी एक वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए, ठीक है, दूसरे की फॉर्म में। तो हमने क्या किया, x की वैल्यू फाइंड आउट कर ली y की फॉर्म में, ठीक है। आपको ये बेटर लगे किसी क्वेश्चन को देखते हुए कि भाई y की वैल्यू निकालनी ज़्यादा आसान लग रही है x की फॉर्म में, ठीक है, तो आप वैसे भी कर सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद अब देखिए x y से बना हुआ नज़र आ रहा है, है ना। दैट मीन्स कि आप y की जैसे जैसे कोई वैल्यू रखोगे ऑटोमेटिकली ये कुछ ना कुछ x का रिजल्ट देगा, है ना। तो ऐसे भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए मैं y की वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो लेके चल रहा हूँ, तो x क्या रिजल्ट देता है वो देखते हैं।
ज़ीरो माइनस टेन, ओवरऑल क्या आ गया माइनस टेन बाई फाइव यानी कि माइनस टू। फिर से हम y की वैल्यू अब क्या रखें, कोई ऐसे रखने की कोशिश कर रहा हूँ मैं ताकि एक कंप्लीट रिजल्ट आ जाए, या पॉइंटों में भी अगर आए तो रिजल्ट ऐसा आए जैसे 1.5 आ गया, मतलब पॉइंट फाइव या पॉइंट टू इस तरह के, क्योंकि इनको फिर बॉक्स में या मतलब जो ग्राफ है उनमें प्लॉट करना आसान होता है। तो आई थिंक मैं यहाँ पे सेवन मल्टीप्लाई फाइव रख लेता हूँ, है ना, वो ठीक रहेगा। आई थिंक यही है, है ना। कैलकुलेशन ध्यान से करने की कोशिश करते हैं, कई बार हो जाती है गड़बड़, ऐसा कुछ खास बात नहीं है। तो यहाँ पर भी एक टेबल बना लेते हैं, फिर इस टेबल की हम हेल्प लेंगे, ठीक है, एक्स एंड वाई। तो देखिए फर्स्ट वाले पोर्शन में एक्स कितना है माइनस टू और वाई कितना है ज़ीरो, ओके। और दूसरे वाले में एक्स भी फाइव है और वाई भी फाइव ही है। वैसे आपने एक चीज़ नोटिस की, ये देखिए इसमें माइनस टू ज़ीरो एक सॉल्यूशन उस इक्वेशन का था, और यहाँ पर भी माइनस टू ज़ीरो लेफ्ट वाली इक्वेशन का एक सॉल्यूशन है, है ना। ये दोनों में कॉमन आ रहा है, दैट मीन्स ये कोई ना कोई एक हिंट दे रहा है हमें। इसके बारे में अगर हम थोड़ा इंट्रोडक्शन और पहले कर लेते तो और ज़्यादा आगे बातें करते। तो देखिए आगे अब क्या करने वाले हैं। <clears throat> अब मैं आपको ये बताने वाला था भाई किसी भी दो लाइन को जब हम प्लॉट करते हैं, ठीक है, तो उनका ग्राफ जो है वो तीन अलग-अलग तरीके से बनाया जा सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर लेकर चलते हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको तीन अलग-अलग पेयर बना के दिखाता हूँ एक बार, तीन अलग-अलग सिचुएशंस लेके चल रहा हूँ मैं, ठीक है। फिर आपको उसके अकॉर्डिंगली एग्जाम्पल दूंगा, लाइक आसान आसान से ही लेकर चल रहे हैं, ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है। ये मत सोचना कि भाई मुश्किल पे काम नहीं करना चाह रहे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, एक और लास्ट लेके चल रहा हूँ मैं, तीन ले इसलिए लेके चल रहा हूँ कि नॉर्मली जब ग्राफ प्लॉट करते हैं ना दो इक्वेशंस का, तो हमेशा सिर्फ तीन तरह की कंडीशंस बन सकती हैं और इससे ज़्यादा कोई अलग कंडीशन नहीं बनती है नॉर्मली, ठीक है।
तो चलिए देखिए एक इनका ग्राफ प्लॉट करके देखते हैं। सो, सबसे पहले हम फर्स्ट इक्वेशन के जो पेयर है उसको लेकर चलते हैं। देखिए ये तो आ गया x plus y minus five is equal to zero का graph. Okay, then next two x plus two y minus ten is equal to zero. तो आप क्या नोटिस करोगे, देखिए मैं यहाँ से एक बार ब्लू को हटा देता हूँ तो ये जो रेड लाइन नज़र आ रही है, अब वापस से ब्लू लेके आ रहे हैं, तो यानी कि जो ब्लू लाइन है वो बिल्कुल रेड के ऊपर ही आ रही है, है ना। तो देखिए इसको थोड़ा जूम करने की कोशिश करते हैं, क्या हो सकता है ये काफ़ी नज़दीक हो, ऐसा भी कुछ कंडीशन हो सकती है। तो हम नोटिस कर रहे हैं एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं है, ये दोनों ही लाइंस एक्चुअली एक दूसरे के ऊपर लाई कर रही हैं, ठीक है। तो चलिए दूसरा पेयर स्टार्ट करते हैं, इस इन दोनों को हाइड कर देते हैं फिर जब तक के लिए। अब दूसरे पेयर को यूज़ करके देखते हैं, like three x minus four y plus two is equal to zero. देखिए ये एक ग्राफ बन गया। अब दूसरा ट्राई करते हैं, five x plus three y minus five is equal to zero. अच्छा, इन दोनों इक्वेशन में क्या हमें नज़र आया, इन दोनों में हमने क्या नोटिस किया, भाई ये दोनों लाइन एक दूसरे को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट कर रही है, है ना। वो इंटरसेक्टिंग पॉइंट कैसा भी हो सकता है, वो इस एप्लीकेशन में पॉइंटों में शो कर रहे हैं, हम इसको रेशनल फॉर्म में भी फाइंड आउट कर सकते हैं, it doesn't matter. Okay, main बात क्या था, पिछले वाले से फिगर अलग आ रहा है, है ना। पिछले वाले में फिगर कैसा आ रहा था, पिछले वाले में फिगर ऐसा आ रहा था कि भाई दोनों ही लाइंस जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर लाई कर रही हैं, और इसमें क्या कंडीशन बनी भाई, एक लाइन और दूसरी लाइन एक दूसरे को क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है। Got it. अब तीसरा पेयर ट्राई करते हैं, देखिए <clears throat> क्या है, four x minus five y minus seven is equal to zero. Got it. Next twelve x minus fifteen y minus ten is equal to zero. Okay, तो अब आप क्या गौर करेंगे कि भाई ये दोनों जो लाइन बन रही हैं वो कैसी लग रही हैं भाई देखने में? वे दोनों ऐसे लग रही हैं भाई ये तो कहीं मिल ही नहीं रही है ना, ये तो भाई पैरेलल चलती जा रही हैं, कितना ही हम आगे किधर किधर भी चलें, किसी भी डायरेक्शन में चले जाएं, तो ये दोनों लाइन कैसे बन रही है, ये दोनों लाइन बन रही है पैरेलल, है ना। तो सभी को एक साथ ट्राई करके देखें और ये थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। ओके, देखिए ये जो है ये एक्चुअली हमारे इसका रिजल्ट है कि भाई ये दोनों इंटरसेक्टिंग लाइन है और एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। और ये जो लाइन है वो लाइन एक्चुअली इसको रिप्रेजेंट कर रही है, भाई इन दोनों ही इक्वेशंस का ग्राफ सेम बन रहा है। ओके, और ये दोनों जो लाइन है जो पैरेलल बन रही है ये हमारे इस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रही है, that means कि इस पेयर के सॉल्यूशन को कि भाई लाइंस कैसे बन रही हैं, पैरेलल बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लॉट कर देते हैं। तो ओवरऑल हमने क्या नोटिस किया कि भाई आप खुद भी ट्राई करके देख सकते हैं, कोई भी दो लाइन जब भी ड्रॉ करेंगे किसी भी कागज़ पर ड्रॉ करके देखना, तो वो दोनों लाइन या तो पैरेलल होंगी या एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती नज़र आएंगी, या हो सकता है दोनों की दोनों लाइन एक दूसरे पर ही ड्रॉ हो जाएं, है ना। तो आप नोटिस करेंगे भाई इन तीनों कंडीशंस के अलावा कोई तीसरी कंडीशन नहीं बनती है, ठीक है। अब इनमें सॉल्यूशंस कैसे कैसे क्या बनते हैं उस चीज़ को हम सेकंड एक्सरसाइज में समझेंगे और ज़्यादा डिटेल में, ठीक है। अलजेब्रिकल थोड़ा सा मेथड के थ्रू भी और ग्राफिकल के थ्रू भी हम इनको सॉर्ट आउट करना सीखेंगे। तो अभी के लिए जो फर्स्ट एक्सरसाइज है, फर्स्ट एक्सरसाइज में आपको जस्ट इतना करना है कि आपको इन इक्वेशंस का ग्राफ बनाना आना चाहिए, ठीक है, ओनली ग्राफ बनाना आना चाहिए। ओके, अभी हम ग्राफ बनाने के बाद उनसे क्या डिसीजन लेना है उसके बारे में बात नहीं करेंगे, only for first exercise, got it. तो चलिए हमने जो ये टेबल बनाई थी इनका ग्राफ प्लॉट करते हैं। तो ग्राफ बनाने के लिए चलिए <clears throat> इनको मैं रफ कर दूं एक बार के लिए, क्योंकि ये हमें फिर हेल्प करेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप मैं बताता जा रहा हूँ, आप बड़े ध्यान से अगर उस चीज़ को समझ रहे हैं तो आ, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो ऐसा करते हैं, देखिए एक इतने से पोर्शन में I think देखिए मैक्सिमम एक्स की वैल्यू फाइव तक गई हुई है और मिनिमम माइनस टू तक गई हुई है, है ना। तो और वाई की जो है मैक्सिमम फाइव तक और मिनिमम माइनस टू तक गई हुई है। ठीक है, तो चल जाएगा आई थिंक काम। माइनस टू, ओके ठीक है, यहाँ फाइव ले लेते हैं, फाइव फोर थ्री टू वन, यहाँ जीरो आ जाएगा। और बहुत से बच्चे जो हैं वो ग्राफ बनाने में भी गड़बड़ करते हैं कि उनकी जो नंबरिंग है उनकी नंबरिंग गलत डायरेक्शन में लिख देते हैं, कि नेगेटिव ऊपर लिख देते हैं और पॉजिटिव जो है वो नीचे लिख देते हैं, या जो नेगेटिव है वो लेफ़्ट साइड में लिख देते हैं और positive sorry positive left side में लिख देते हैं और नेगेटिव राइट साइड में लिख देते हैं। तो इस चीज़ का भी बड़ा ध्यान रखें फ़िलहाल, क्योंकि थोड़ा सा रफली कर रहे हैं तो माइनर सा ग्राफ हल्का फुल्का चेंज ऐसा लग सकता है कि हो रहा है। ठीक है, बाकी एग्जैक्ट जब ग्राफ होगा तो उस कंडीशन में हमारे पास ये लीजिए ग्राफ की सिचुएशन आई गई अपने पास, है ना। अब इसी पे ट्राई करते हैं। देखिए जब हमारे पास ऑप्शंस हैं तो क्यों ना उनको यूज़ किया जाए। सो, चलिए इसको लेके चलते हैं। ठीक है, एग्जैक्ट तो नहीं आ रही पर काम चल जाएगा अपना। Okay, one two three four five, minus one minus two. तो एक्स्ट्रा ड्रॉ करने की इसलिए ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमारे लिए टाइम वेस्ट का ही काम करेगा और कुछ नहीं है। ठीक है, यहाँ फाइव कर देते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ये अपना फाइव हो गया। ओके, तो अब जो पहला पॉइंट है, अब कई बच्चे क्या गड़बड़ करते हैं, इसको लेके चलते हैं, या उनकी और गलतियाँ बताता हूँ। जैसे अगर मान लीजिए हम इस पॉइंट पे काम कर रहे हैं वन माइनस टू पर, तो बच्चे क्या करते हैं, पहले एक्स की तरफ वन चले, यहाँ एक पॉइंट प्लॉट कर दिया, ठीक है। और फिर y की तरफ माइनस टू है, माइनस टू पे पॉइंट प्लॉट कर दिया, और फिर इन दोनों को ज्वाइन कर देते हैं। तो उन्होंने एक ही पॉइंट का यूज़ करके एक लाइन ड्रॉ कर दी, तो वो सबसे बड़ी गलती होती है, ठीक है। तो उस तरह की गलती ना करें भाई, ये दोनों मिलकर एक सिंगल पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक लाइन को नहीं रिप्रेजेंट कर रहे। ओके, सो स्टार्ट कैसे करना है, चलिए इससे ही से स्टार्ट कर लेते हैं। फिर पहले वन माइनस टू, तो स्टार्टिंग हमेशा आपको कहाँ से करनी है, ओरिजिन से करनी है। कैसे, पहले एक्स की तरफ वन चले, वन यूनिट, ठीक है। देन वाई की तरफ माइनस टू चलना है, तो माइनस टू कहाँ होता है, नीचे होता है। दैट मीन्स कि हम कहाँ पहुँचे, इधर पहुँचे, ठीक है। तो हम पॉइंट को इधर प्लॉट करेंगे, थोड़ा सा प्लॉट करना होता है बस आपको दिखाने के लिए, और ज़्यादा डार्क कर रहा हूँ ताकि अच्छे से नज़र आए, गॉट इट। फिर माइनस टू जीरो पर काम करते हैं, तो x की तरफ पहले हम ओरिजिन से ही चलने हैं, ओरिजिन से x की तरफ कहाँ चले, माइनस टू। फिर y की तरफ जीरो पर चलना है, तो y की तरफ जीरो कितना होगा, कितना भी नहीं, दैट मीन्स कि हम तो यहीं रह गए, है ना। तो हमें यहाँ प्लॉट करना है। तो देखिए हमने फर्स्ट टेबल के दोनों पॉइंट को यूज किया तो एक लाइन बन गई, है ना। अब हमें क्या करना है, सिंपली इन दोनों को आपस में क्या कर देना है, ज्वाइन कर देना है। थोड़ा सा इधर भी, ओके, हल्के सी बस रफली बिना स्केल की वजह से। तो ऐसे ही देखिए माइनस टू जीरो, ये तो हमारे पास ऑलरेडी है, कौन सा पॉइंट रह गया, फाइव फाइव रहता है, है ना। तो x की तरफ पहले फाइव चले, फिर y की तरफ फाइव चलेंगे, कहाँ पहुँच गए, इधर पहुँच गए। दैट मीन्स कि हमें यहाँ प्लॉट करना है। ओके, सो अब हमें कौन से पॉइंट को ज्वाइन करना है, माइनस टू और इसको थोड़ा सा दोनों तरफ एक्सटेंड करना है। ओके, तो इतना काम यूँ समझिए हमें इस एक्सरसाइज में करना है। इतना काम करने के बाद हल्का फुल्का इनको डिनोट करने की बारी आएगी कि भाई जैसे ये जो कोऑर्डिनेट था, इस कोऑर्डिनेट को क्या बोलेंगे, वन माइनस टू बोलेंगे, इस कोऑर्डिनेट को माइनस टू ज़ीरो, ये वाला कोऑर्डिनेट फाइव फाइव, एक्स एक्सिस को डिनोट करें, उसके नेगेटिव को डिनोट करें, वाई एक्सिस को डिनोट करें और उसके नेगेटिव पार्ट को डिनोट करें, ठीक है। और साथ साथ स्केल भी बताएं। स्केल में क्या होता है भाई, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस हमने दो अलग अलग बना दिए। तो एक्स एक्सिस में हम ये बताएंगे कि वन बॉक्स कितनी यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई एक्सिस में भी वन बॉक्स कितनी यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम नोटिस कर रहे हैं भाई एक्स एक्सिस में एक बॉक्स एक ही यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, है ना। तो यहाँ लिख देंगे वन यूनिट। और वाई एक्सिस में भी हम नोटिस क्या कर रहे हैं, एक बॉक्स एक ही यूनिट को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पर भी वन यूनिट। तो ये क्या हो गई, हमारे स्केल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो आपको ग्राफ बनाते वक्त भी ध्यान रखनी है। तो ये था अपना फर्स्ट एक्सरसाइज का इंट्रोडक्शन। आई होप आपको बड़े अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट एक्सरसाइज वीडियो में इसकी जो फर्स्ट एक्सरसाइज है उसको कंप्लीट कर देंगे। थोड़े ही क्वेश्चन है लेकिन हमें उनमें सिर्फ ग्राफ प्लॉट करना है। ओके, सो उसके बाद सेकंड एक्सरसाइज में उन ग्राफ से क्या डिसीजन निकालना है वो डिसीजन भी हम आगे निकालेंगे। क्लियर है? तो आई होप आपको सब क्लियर हुआ होगा, और अगर कंटेंट अच्छा लगा है तो please click the like button and share the video with your classmate. And अगर आप नए हैं चैनल पर तो please subscribe the channel also. Thank you.